इस कारिक्रम के पुर्ण्यार जखें श्री वर्धुमान श्वेतामबर स्थानत वासी जैन श्रावक संग ट्रस्ट उपाध्याई प्रवर प्रवीन रुशी चातुरमा समिती इस अन्तगड के अराधना करते समय कैसा बीजवोया जाए कि वो पल जीवन में आये कि अगले जनम में मुक्षो जाए और ऐसे जीव जब जनम लेते हैं सारी दुनिया भी उनकी दुश्मन बन जाए तो बाल बाका ने होता है किसका पुन्य काम करता है ऐसा आपको लगता है कि सुल्सा की तपश्चा के कारण से सवा नथी हरी निगमिशी देवता के कारण से सवा नथी बेसिक कारण है उसका कि देवकी के गर्भ में जो जीव आने वाले है आये है वो चरम शरीरी है कौन है जराद देवकी को वंदन करोंगे कि ऐसी मा कि जिसके कुख से सातों ही मोक्ष में गयन आठवा तिर्थन कर बनाए क्यास भागे शली मा होगे क्या रुनानो बंद और क्यास नहनो बंद होंगे कि ऐसे जिवों के सात रिस्ता बना ऐसे जिवों के सात रिस्ता बना कि जिन जिन को मोक्ष में जानाता हुए सारे दिवकी के पास पहुचे टोपनिति रावन की माँ भी बन सकती थी क incubusak की माँ भी बन सकती थी लेकिन बनी ही मौक्षगाम जीव की माँ सपना देख सकती हो अरमान संजोः सकती हो कि मैं भी दियुकी के समान ऐसे संतति को जनम दो कि जो वापस किसी माँ को रुलाया ने ही और उन जीव का जो पुन्य होता है उन जीव का एक वर्दान होता है एक नेम होता है कि इन जीव की अकाहल मुर्त्यू बेसमे की मोत उनकी नहीं होती है कोई चाहे जितना प्रयास कर ले उनको मारने का जिसमें उनका आईश्य कर्म पुरा होगा तब वो मोक्ष मेही जाएंगे मृृत्यू होने वाली और इसलिए उनका पुन्य देखे कैसे काम करता है हरे निगमेशी देवतानी देव की और सुल्सा का रुतु का लेक कर लिया है कौन सेवा में आए किसके लिए सेवा में आए उन जिवों का पुन्य कि कौन से प्रयास कर रहा है कि जनमते हिनको मार दूंगा और कौन से ने सारी ववस्ता करिये मारने की बचने के कोई संभावना लेकिन पुन्य बल जब होता है धर्म का है पुन्य दो प्रकार के होते है एक धर्म से उपारजित किया हुआ पुन्या और एक अनीती से कमाया हुआ पुन्या है शब्द समझ में आया है पुन्या धर्म से भी होता है और पुन्या अनीती से भी होता है उल्टा धन्दा करके कोई दान करे पुन्य तो होगा लेकिन कैसा पुन्य होगा वो अनिती का अश्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ् कहां लेकर के पठकेगा कहां ले जाकर गिराएगा कोई भरोसा नहीं है इसलिए एक कमसके पास पुन्य था लेकिन अनीती से कमया हो पुन्य था और इन सातों ही जिवों का पुन्य नीती से धरम से कमया हो पुन्य था जो नीती से धरम से पुन्य कमाते है वो चाहे एक पैसे का पुन्य कमाए वो एक अरब का फल दे जाता है और अनिती से कमाए वो एक अरब का पुन्य भी एक रुपे का फल दे जाता है इसलिए पुन्य कमाता है कृष्ण लेशावाला जियो भी पुन्य कमाता है लेकिन दोनों के पुन्य में जमίν आसमान का अंतर है एक पुन्य में जिंहा लगता है और एक पुन्य सर रौने का परिनौ सामने आता है सोच लेना कॉन सा पुन्य कमाना है हरी जमिसी डेवतान दोनों का पिरेड एक साथ ऐंचागे क्या देवता कर सकते हैं देवता ना कंस को रोक सकते हैं ना मरने वाले बच्चे को जिन्दा कर सकते हैं लेकिन क्या कर सकते हैं आप लोग क्या सोचते हो जो कर सकते हो सोचते हो कि जो ने कर सकते हो सोचते हो क्या सोचना चाहिए अब जन्मा है उसका आईश्य तो पुरा हो जुका मैं क्या कर सकता हूँ अब कम उसने तई कर लिया जनम ते ही मार देना है तो अपने हाथ में क्या रा इस सारे नहीं कर सकते हैं सोचने वाले बेखती है ऐसी कोई situation नहीं होती है कि जहां तुम कुछ नहीं कर सकते हो और जो तुम कर सकते हो वो करती चले जाओ तो मन्जिल मिलती ही मिलती जम सक्काई थम किरई याद होगा ना अलश शासन परिशद वालों को बोलो जम सक्काई थम किरई जो शक्क है वो करे बिना मत रहो हरी निगमिशी देवता जेल खाने से देवकी को बाहर नहीं ला सकता था हरी निगमिशी देवता सुलसा के मरने वाले बच्चों को जिंदा नहीं कर सकता था लेकिन हरी निगमिशी देवता एक काम कर सकता था कि दोनों का पिरियड एक साथ आ जाए एगयरण जब एक साथ आता है तक गर्भ की धарना भी एक साथ होती, और गर्भ की धारना एक साथ होगई... तो जनम भी एक साथ होता है parity कहा करना है उरुट कॉजमे की बिच में है bornation stone है वर हिलने गमिशी देवता ने दोनों का रुत काल एक ल्याइए और रहुण्नों को ही पता नी माता को सुल्शा को भी पता नी और है दिव की को । भी पता नी क्या खेल चल लए है और चरμ शरीड जीव को दिव की जनम देती है इधर मरे भेज़ बच्चे को सुल्सा जन आम देती है, और हरी गमेशिय देवता इन दोनों का टांसफरमेशन, टांसफर कर देती है, इंदर का उधर उधर का, देव के को लगता है, मरे वे बच्चे जनवे। और सुल्सा को लगता है कि बच्चे जिंदा जन्वे पाये किसने, जाये किसने पाये किसने, जाये किसने क्या ये सौंसार का गरी थे जिसने धारन किया उसने जनम दिया लेकिन पाया नहीं और जिसने जनम ने दिया, उसने पाया है, कहा माथा पच्चे करोंगे, क्या हो सकता है, कल्पना तो करो, हम इतना सारा गनित लगाते चले जाते, कि अरे हाँ, आप इतना करा हैं तो जाएंगे, अरे जाएगा तो भी पायेगा नहीं, उसको जाया आएगे, जिसने जाया था बच्चे, लेकिन अरऱ रेनि गमिशी देवताने एक पल में ऐसा खैल खेला कि इदर जनमा, इदर जनमा, इदर का, इदर कर दिया, और कवस्च खुष हो गया, कवस्च है, किश बढ़ पर, क्या मेरी दहशत है, क्या मेना प्रभाव है कि मारने के पहले बच्चा आप कभी ऐसे खुशी मनाते नि मनाते हो कभी मनाई नि मनाई नि मनाई क्या मेरी दश्यत है मैं नजर उठाई और वो तो ऐसा ही भाग रया मुझे कुछ करना ही याद रखना है कंश का सोच जब तुम्हे सोच अंगे अंदर कंश का बिज पड़ेगा और कंश सोच ता है कि क्या मेरा डर्ष्ट क्या मेरा भै क्या मेरा प्रभाव कि मुझे मारने की जरूत ही मरावाई जन्मा ओसुच भीनी दिस्त तस नस्त मनों जग फस्त जैसा दिखता वैसा होता इसलिए दुनिया उलस्ती है अब उसको क्या पता कि जो जन्मा है वो तो सुरक्षी थे तुम क्या मार सकोंगे जिसके पास अपना पुन्य है धरम का पुन्य है उसका कोई बाल बाका नहीं कर सकता है अनिती का पुन्य हो तो बाल बाका हो सकता है लेकिन धरम का पुन्य हो तो बाल बाका नहीं हो सकता है ये सुल्चा की कथा ये देवकी की कथा है और फिर स्री कृष्ण का जन्म तो आपको पता ही है और कैसे उसके टांस्परमेशन के लिए हरी निगमिशी देवता नहीं आया तो देव की लिजा कर गारी निग लिजा ता कर अंबर से लिकिन व्वासु देव के लिए वशु देव को ही जाना पड़ा है लेकर गेढ, बंधन तुम बांध सकते हो, बंधनों में किछी को जकड सकते हो लेकन याद रखो, कितने भी बंधन हो, तो तोडने के रास्ते आज तक कोई बंधन सभएंगा कि कोई नहीं को ढालाइ कि इसको तोड़ा नहीं एक कि जिसको को ढाला जा और उन बच्चों को भी पता नहीं कि गरब में किसके रहे थे और अदूत किसका पिया है रहश्य समझ में आ रहा है कुछ इसलिए मैं बहुत बार कहता हूं इन माताओं से जो लोग आई वे फी करने के लिए जाते हैं न जब इनको नॉर्मल संतती नहीं होती तो वो मेडिकल साइंस में जाते में काय को माथा पच्ची करते हो 35% रह नहीं उसका सक्सेस का 65% 100% पहले तुम्हारे नहीं जनम रहे तो जन्ने हुए को तो तुम ले सकते हो नाई को जलूरी है कि जिसको तुम जाओ उसी को तुम पाओ अंतगड सुतर ये कहता है कि जिसको तुमने जाया नहीं उसको भी तुम पा सकते हो मुझे लगता है कि अड़ोप्शन का सबसे पहला रेफरेंस के आंतगड में है तो ये है उनको पता है नहीं अड़ोप्तिया हुआ और वो छहीं बेटे बिल्कुल इतने सुंदर या अप्रतीम रूप अनुपम रूप उनके जैसा संदरिया और ना गाथा पती उनकी उनको पा कर के खुषय झुशा खुषय अपने भागे पर इठाती है उनका विवाह होता शादी होती सबकुछ होता सबकुछ होता और अरिष्टे नेमी परमात्मा पधार दे और अरिष्टे नेमी परमात्मा पधारे उनका प्रवचन सुना उनके दर्शन किया और प्रमात्मा के रहां पर चलने का निर्ण ही हो गया प्रवचन और दर्शन तभी सार्दक होता है दो साल पहले चिंच्वण पुना के पास के एक छोटे से गाउ में से एक सुमार परिवार में से कही ना हुआ है गोडसे परिवार उस गोडसे परिवार के मा, बेटी, बा, बेटा चारो की दिक्षा एक साथ हो ले थी बाप तो जर्मनी में था सौप्टर एंजनियर वाकी सर्वी छोड़ कर आया लगाई बेटा भी उस्या जब जानकारी मिली की दिक्षा ले रहे तो मन मिलने का हुआ है जो साथ में चल रहे थे विहार में उनको कहा कि किसी तरह से मिलाने के वस्ता करो और चिंच्वा टेशन पर उनको आये मन में एक तमनना थे जग्यासा थे किनको जैनकुल जनम से मिलाने और यह दिक्षा ले रहे है महा बेटी बाह बेटी चारो एक साथ दिक्षा ले रहे है इस भावना जन्नी के से एक महा पुरुष का सानिध्ध्य मिला और जिन्शासन के प्रते प्रेम आया धरमशाला बनाई अपने जमीन परिश तिर्थ बनाई अपने जमीन परिश और इतना स्वरा करने के बाद दिक्षा के तरफ कदम बड़े उनके मन में जिग्यासा थे कि कैसी दिक्षा के तरफ कदम बड़े और उन्होंने एक वाक्य बोला बंदो उस वाक्य को में जिनिश्वर के रहा पर नहीं चले तो जिनिश्वर के रहा पर नहीं चले तो जिनिश्वर बन्नी मिलने का फाइदा ही क्या है। इस सोस से मों दिक्षा नहीं हो नहीं अभी दो साल पे ने दिक्षा हुई और इसलिए इछ जैसे परमात्म के पास पहुथते हैं तो परमात्म की रहा पर चल पड़ते हैं और एक अनूठा संकल्प, एक आदभूत संकल्प आगम में जितने भी तुम्हें साधु-साधियों के जिक्र मिलेंगे इसके अलामा है एकी जिक्र मिलेगा इंद्रभुतिय गोतम हो के सुधर्मा सौमी हो के अरजून्मारी हो के कोई भी हो वे आकेले गो respectable आपनी अपनी गोत्री आप लाते आप खाते अपका नेग्र्श्य लेकिन ए च्छे तिर्थण करके पास पहौँच दें एक दि tähän दिक्षा लिए और एक दिक्षा लेकर के तिर्थण करके पास पहौच कर के थे अम हो वय करके दो मैं नहीं हम ऑलो हम आपने क्या बोलना चीह हम हम बेले बेले पारने करेंगे मैं बेला बेला पारना करूंगा नहीं हम चेहीं बेले बेले पारने करेंगे इस संभू की साधना इस संग की साधना और जब संग की साधना होती है तो गरीमा कुछ है औरी बनती है अकेली की साधना तुम घर पर बेटकर पतिकमन करो, सम्हों में बेटकर पतिकमन करो, तुम घर पर बेटकर कर ओनलाइन यूटूब पर सुनो, और यहां बेटकर कर सुनो, जमिन आसमान का अंतरे, कि यहां जो सम्वेदला होती है, यहां जो उर्जा मिलती है, आपकी उर्जा मुझी मिलती है, आपको क्या लगता है आपको ये लगता हूंगे कि मरत सब की उर्जे हमको मिलती है गनित देखना क्या होता है लगता है कि उर्जे हमको कि उर्जेश घ्रिटाष उर्जें को स्देट मिलती है